नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, बाजार तो झूलता हुआ दिख रहा है और इस झूलते हुए बाजार में आप सभी के साथ मैं अभी बात करूंगा मेटल स्टॉक्स के बारे में। मेरे पास कुछ कमेंट्स आए हैं जब मैंने आज ब्लू चिप स्टॉक्स और लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो स्टॉक्स की एक वीडियो बनाई थी, जहां पे मैंने आप सभी के साथ मेटल स्टॉक्स को इंक्लूड नहीं करा था। तो मेरे पास कुछ कमेंट आए कि आ, भाई आपने मेटल स्टॉक्स को रिकमेंड नहीं करा, ऐसा क्यों, और एक केमिकल स्टॉक्स के लिए आए। तो केमिकल का तो ऐसा है कि केमिकल में ब्लू चिप में आई थिंक मेरी नज़र में तो कोई नहीं है। अब ब्लू चिप एक अलग सेगमेंट हो जाता है। आप मेरे से पूछो ग्रोथ स्टॉक्स डेफिनेटली मिलेंगे केमिकल्स, इनफैक्ट केमिकल से ज़्यादा तो पैसा कोई स्टॉक बनाता ही नहीं है इंडस्ट्री में शेयर बाजार की, तो मिलेंगे, बट ब्लू चिप कैटेगरी में फिट नहीं होगा शायद, मेरे को नहीं दिखते। हाँ, एक आध होगा, वो मेरे दिमाग में उस समय एंटर नहीं करा होगा। बात रही मेटल स्टॉक्स की, तो मेटल्स में ब्लू चिप के बारे में बात करें तो हिंडाल्को आई थिंक कंसीडर करा जाता है ब्लू चिप के रूप में, बट मुझे ना मेटल स्टॉक्स लॉन्ग टर्म के हिसाब से मैं इनको अवॉइड करता हूं। मैं आपसे ये नहीं कहूंगा आप अवॉइड करो, मैं पर्सनली खुद, और जब मैं खुद ही नहीं, मैं खुद ही मेरे को समझ नहीं आ रही तो मैं आपको कैसे समझा दूं मैं क्यों अवॉइड करता हूं, उसके पीछे का रीजन देता हूं। देखिए, मेरी प्रॉब्लम ये है कि मेटल स्टॉक्स को अगर मैं रिकमेंड कर रहा हूं ना लॉन्ग टर्म के लिए, तो मुझे बहुत सारे ट्रिगर्स देखने होंगे। पहला डिमांड सिनेरियो, कंटिन्यू इनकी डिमांड सप्लाई मिसमैच होती रहती है, कंटिन्यू, कभी सप्लाई ज्यादा कभी डिमांड ज्यादा, कभी सप्लाई ज्यादा, कंटिन्यू। प्लस ग्लोबल सिचुएशंस इनके लिए हमेशा अच्छी रहनी चाहिए, प्लस ग्लोबली कोई भी खबर आके इनकी बैंड बजा देती है। तो ये इतनी सारी चीजों से अट्रैक्ट होते हैं, इसलिए मैं क्या करता हूं, मेटल स्टॉक्स को लॉन्ग टर्म में मैं कवर नहीं कर पाता हूं। और मेरा लॉन्ग टर्म एक साल, छह महीने, नौ महीने का नहीं होता, मेरा लॉन्ग टर्म होता है तीन साल, पांच साल, दस साल, ये मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म है। यहां पे लोग लॉन्ग टर्म की वीडियो तो देख लेंगे, शेयर चार पांच परसेंट नीचे गिर जाए तो परेशान होने लगेंगे। अरे आपने कंपनी में निवेश करा है भाई अगले तीन साल पांच साल के लिए, आप दस परसेंट से डर रहे हो, आपको सौ गुना की सोचनी चाहिए। यहां पे वो बंदा भी है जो एक परसेंट का स्टॉप लॉस रख के तीन परसेंट का प्रॉफिट बनाने की सोचता है, यहां वो भी है जो तीन परसेंट का स्टॉप लॉस रख के दस परसेंट बनाने की सोचता है, यहां वो भी बैठे हैं जो दस से बीस परसेंट का स्टॉप लॉस रखते हैं और पचास से सौ परसेंट के टारगेट रखते हैं। ये डिपेंड आप पे करता है कि आप किस वे में बाजार को देख रहे हैं। मार्केट में ऐसे भी बड़े-बड़े निवेशक हैं जो स्टॉप लॉस रखते ही नहीं है, केवल गिरावट में खरीदना जानते हैं, ऐसे भी हैं। अब आप आशीष कचोलिया जी को ले लीजिए, सॉरी विजय केडिया जी को, ये क्या करते हैं, सिंपल सी बात है, इनका एक ही फंडा है भैया कि मेरे को तो जब सब लोग स्टॉप स्टॉप लॉस हिट करके अच्छा अच्छा शेयर बेच रहे हैं ना, मैं तो तभी खरीदूंगा, उनका ये मानना है। तो क्या वो खराब है? उन्होंने इतना बड़ा पैसा बनाया यार, ऐसी थोड़ी है। तो मार्केट में थ्योरी सबकी अलग अलग मिलेगी, डिपेंड करता है आप पे कौन सी सूट करती है, डिपेंड करता है आप कैसे पैसा बना सकते हो।
अभी मैं आप सभी के साथ मेटल स्टॉक्स में बात करता हूं, Tata Steel, Hindalco, Vedanta. Long term में तो मैं आपको पता है बात नहीं करता हूं इन पे ज्यादा। हालांकि लॉन्ग टर्म में मैंने अंडर 500 में एक साल के व्यू से, लॉन्ग टर्म में नहीं मानता उसे, मैंने आपसे क्या कहा लॉन्ग टर्म में 3-5 साल मानता हूं, तो अंडर 500 में मैंने हिंडाल्को रिकमेंड करा था क्योंकि मुझे उसकी, अ, डिमांड सब, डिमांड और सप्लाई में इतनी कोई दिक्कत नहीं दिख रही थी और स्टॉक बहुत अच्छे रीजन, अ, लेवल्स पे था, 380 के समथिंग था, 500, 480 के टारगेट्स थे, 480 मीट कर गया 3 महीने में ही, तो बहुत अच्छा रहा। अभी मैं आप सभी के साथ शेयर करूं शॉर्ट टर्म में कैसे रह सकते हैं स्टॉक्स, तो पहले हिंडाल्को की बात कर लेते हैं। देखिए मार्केट को मत देखिए आप, मार्केट तो लाइफ टाइम ऊपर नीचे करेगी भाई, ये तो मार्केट का काम है और स्टॉक भी लाइफ टाइम ऊपर नीचे रहेगा। आप सिंपल बैठ जाइए कि मुझे करना क्या है। अब हिंडाल्को में मुझे जो दिख पा रहा है टेक्निकल लेवल्स पे, वो ऐसा दिख रहा है कि इस स्टॉक में आपके लिए 445 टू 448 के लेवल्स आ सकते हैं एक से दो ट्रेडिंग सेशंस में। वो इसके लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करेंगे और फिर स्टॉक अपनी जर्नी ऊपर की तरफ दोबारा चलने लगेगा। स्टॉक अभी नेगेटिव नहीं है, अच्छा ही दिख रहा है। एक अच्छी खासी तेजी के बाद धीरे धीरे मार्केट का कंसोलिडेट हो रहा है और मार्केट गिर रही है तो ऑब्वियसली बात है सबको गिराती है मार्केट, तो वो ऊपर चल देगा आपके पास दोबारा से। तो मेरे हिसाब से बने रहे। और हाँ, हमारा Telegram में जो ई आई होटल की, जो ई I H limited के लिए आपको रिकमेंडेशन थी, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे भी रिकमेंड करा उस स्टॉक को, वो अभी भी हमारी होल्ड है। मार्केट कहां से कहां आ गई लेकिन स्टॉक टच से मच नहीं हुआ, एक आध रुपए नीचे I think बने रहे। अभी भी मैं आपसे कह रहा हूं टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मंडे से आपके लिए निफ्टी पे भी कॉल्स आएगी मेरी तरफ से, जहां हम इंट्राडे ट्रेड लेंगे। अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हमारे साथ Telegram पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, जुड़ जाइए, ठीक है। तो हिंडाल्को क्या कह रहा हूं मैं, अभी नीचे आ रहा है बट नेगेटिव नहीं है, दोबारा बाउंस बैक कर देगा, तो बने रहिए, या फिर 445 के अराउंड आ सकता है, वहां एंट्री करिए, ये आपके लिए राय होगी। Next Tata Steel. Tata Steel की बात करें तो ये स्टॉक तो हरे निशान में बंद होता हुआ दिखा है आपको फ्राइडे की गिरावट के बावजूद भी, बट ये स्टॉक ना नो ट्रेड जोन में है इस समय। नीचे मिलता है अगर हमें 106, 107 तो मैं खरीदने की राय दूंगा। यहां अगर आप खरीदते हैं तो 108 रुपए, 107 रुपए, 106 रुपए, ये कोई एसएल नहीं है, एसएल सीधे 105 रुपए पे आएगा। तो मैं यहां 111 पे खरीद के आपसे कहूं 115 का टारगेट, 106, 104 का स्टॉप लॉस रखो, तो भाई आप 6 रुपए का स्टॉप लॉस, 4 रुपए का टारगेट रखोगे, या फिर, फिर तो मेरे से बड़ा कोई बेवकूफ नहीं होगा जो मैं इतना बड़ा रिस्क रिवॉर्ड दूं। तो इसलिए मेरे हिसाब से कोई ट्रेड नहीं है, जिसके पास है वो होल्ड कर सकता है। आते हैं नेक्स्ट स्टॉक वेदांता को लेकर। वेदांता की बात करें तो ये एक रेंज में फंसा हुआ स्टॉक है। नीचे 300 के पास जब भी आए खरीदो 298 के स्टॉप लॉस से, जितना पास आएगा 298 के उतना आपका रिस्क कम होता जाएगा। फॉर एग्जांपल अभी 307 पे है, अभी खरीदोगे तो आपके लिए 9 रुपए का स्टॉप लॉस, 304 पे आ जाए आपके लिए 6 रुपए का स्टॉप लॉस, टारगेट 315, 318, बस 320 के आसपास बेच दो भैया, सिंपल, 320 रेजिस्टेंस है। तो ये ओवरऑल वीडियो मेरी इस समय मार्केट को लेकर, मेटल स्टॉक्स को लेकर, होप आपको समझ पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.